यह गाइस वाट्स वेलकम बैक टो माई चैनल ने शाननी फ्रेक्टरिटी तो मैं हूँ संतहिर्दा राम नगर स्टेशन चोकि भोपाल में एंपी में हैं अब प्रिविसली दर स्टेशन वस नेमड अज बैरा गर जिसका नाम बदल कर संतहिर्दा राम स्टेशन किया गया है और मैं एंपी के सिटी में हूँ और जा रही हूँ यहां मामा मामी जी रहते हैं मेरे तो उनके हां जा रहे हूँ कुछ काम से यहां आई हूँ तो वेलकम तू भोपाल प्रसिटी ओफ लेग एज यू गाइस वेलकम हो रहा है हमारा तो यहां पे मैंने काफी चल भी मारा है वही कुछ वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली ह जो कि देख भी रहे होगे बहुत साफ और मिन्स एक लेक है भोजपूर लेक है उसके चारों तरफ मिन्स कहीं भी जोगे तो इसको क्रॉस करना ही पड़ेगा और यह बहुत-बहुत सुन्दर भी दिखता है मिन्स थंडी हवा कि तो बात ही अलग है मैं इस सिटी में थर्ड टाइम आई हूँ और मुझे जहां तक लगता है यह बिल्कुल फुली पॉल्यूशन फ्री है कहीं पे कुछ किसी तरह का पॉल्यूशन नहीं है और काफी साफ सुत्रा भी है तो मुझे पैंटिंग में बड़ा इंट्रेस्ट है तो यहां के सरकों पर बिहार में जैसे बदुवनि आठ है तो यहां के सरकों पर कुछ अलग अलग आठ है मैं उसका नाम नहीं जानती हूँ बट मैंने कई जगह नोटेस भी किया है और इधर से हमारा न्यू मार्केट का भ पर फिर फ्रेस होने के बाद हम बच्छों ने और मैंने डिसाइट किया कि हम घूमने चलते हैं यह तो वहां चलते हैं गर आपको आगे कि चीजे बताती हूं है आखली मेरे लिए भी नहीं हुआ है हम लोग कहां जा रहे हैं कुछ भी तो आइडिया होगा पार्क नहीं पहले भोपाल का बड़ा तालाग देन वन भीहार देन एक जू है छोटा सा उसी को सायद वन भीहार कहते है ना अगर वोटिंग हुई तो वोटिंग भी हम कवर करें हैं और स्ट्रीट फूड भी वह हमार एल्ड परस रहेगा कि हम स्ट्रीट फूड में क्या क्या खाएंगे है ना CINU क्या क्या खाएंगे वहिघर पूरी ऑके जो कई बड़ पार में कुल्फी में से चुट्रेश खाएंगे आपको पसंद क्या हैं अदों को पसंद क्या हैं क्या शिल्वा में जिकिन बोटिंग वारी ओटो कहा है? तो गैस, हम लोग ऑटो पे बैट गया है और हमारा अविर का डेस्टिनेशन क्या है? बड़ी तालाव बड़ी तालाव भाटे वाटे बाटे वाटे वाला भीया मेन गेट पे छोड़ना जहां पे वो रहेगा न गोटिंग वाला वहाँ पे इंट्री गेट के पास आप छोड़ना ठीक ना? समझ गया पीनू जा लो करो भी और को इसके सरे हुए ताम रा रहे बड़ा बड़ा आखमा देखा आपको एडिट करना पड़ेगा है ना जो है देखो ट्राफिक ना ट्राफिक वैसे भोपाल भारत देश में MP की कैपिटल है भोपाल को या राजा भूज की नगरी भी कहा जाता है क्योंकि जीलो की नगरी है यह यहां पे न कई छोटे बड़े तालाब हैं जहां तक मैंने स्कूल लाइफ में पढ़ा था 1984 में अमेर्की कंपनी यूनियन कारवाइड से मिठाईल आइसो सीनेट गैस के रिसाब से करीब 20,000 लोग मारे गए थे तब से यह नगरी थोड़ी चर्चा में आ गई थी भोपाल को लेकर यहां पे इंडियन हैवी इलेक्रिकल्स लिमिटेड का एक कार खाना भी है अपार्ट प्रॉम दीज ओल नॉलेज यहां पे कई सारी चीज़े हैं घूमने जगा जगा पहारों से जो पानी गिर रहा है मतलब ऑसम फिलाल हम अपने डेस्टीनेशन पे पहुँच चुके हैं इस जगा को अपर लेक से भी जाना जाता है जैसे बड़ा ताला आप कहते हैं वैसे भूसताल फॉर्मली को जो आपर लेक विज लाइस लेस्टीनेशन पे जाएं जो जो रहा है जो जो पानी पेनु को आपने बादे यार अगर कोई अगर ड़क बोलती है कि पीनु का मू बंदर जाए तो समा को गुसा हो कि इसको डाश रहे है यह लोग है ना हमें कितना टाइम लग गया यहां पे आने में फिर भी हाफ एन आर तो लग गये होंगे ना अप्रॉक्स 10 किलो मीटर होगा और फ्रम गोपाल जंक्सन इसका होगा करीब 5-6 किलो मीटर तो हो गई और यह बहुत सुंदर है मिंस बहुत सुंदर बड़ा अच्छा लग रहा है यहां पे आके पूरा यह फैला हुआ है दलेक अफ सिटी गोपाल पानी भी काफी साफ है गाइस आप देखो बोटिंग भी है फैमली बोटिंग है प्रूज है बहुत सहीं लग रहा है यह सब होती है यहाँ पर और इन सब को कुछ खिलाना अलाव नहीं है कोई भी खाद परदार्थ लेके आना इनको फीड करना अलाव नहीं है लिखा हुआ है कि इसको फांसीट करता होगा है लो इनको छोगों कि अबसी तरह तरह दाता है अपके लोट एपके लुटे मोटर इंग और जो चलाना होता है खुझ से नहीं लाइद का चलाएगा अपको बैचना अचा वह लगी तापू में उतारेगा तरगा तरगा रोके या वो खुद इसे बुला लेंगे आपको रोकेगा दस मिनित रोकेगा गूंड़े दूसरा क्या है दूसरा स्पीड बोट में क्या है स्पीड बोट कौन सा है इसमें यह तो तो मोटर वोट आपको आपको यह वाला वही वाला उसका पेटल बोट में आप चलाएंगे 200 रहेगा चार लोगों का 200 कहीं भी जा सकते हैं इतने में ही और फिर कितने तिर में आज आना है आधे घंटी की राइट आधे घंटी की पर प और इसमें चाहिए घंटी का नाम बोट क्लव बता रहे हो नो दूसमें चार लोग जाएंगे चार से पांच मिनट क्या है वार्स चार से पाच मिनट हमारा कोई काम नहीं है कहीं पर रुकेंगे नहीं करेंगे तो रोइंग करेंगे तो रोइंग में पच्छीस मिनिट गुमाएगा आपको वहां रोगेगा अधी टापू पर गुमाते लिए जाएगे अधी टापू है जील के बीच में वहां पर रुकना होगा तो हमने लाइफ जागेट अपना फिट कर लिया है और काफी अच्छे से इंज्वाइब करने वंकी तैयारी हो रही है लेस्ट सी गाइस कि कितना मज़ा आता है वैसे हमारे लिए बोटिंग ही है कि काफी मज़ा आने वाला है तो हम रेडी हैं और रुकना से संदिल कि अम्यार आने विए थावल रुकन हो रही है और को जाइस कि अच्छे दो उपना तो हम जाम पर सकते हैं कि अच्छों गया था यह हमारा बोट चलाने वाला माई कॉर्ड सब के चेहरे इसका चेहरा अच्छों पर देखना नहीं चाहिए तुमाना ड़्ट नहीं लगदा है ना मुझे तो नहीं तुम्हें भी नहीं ना हमें भाईया पर पुड़ा यकीन है अच्छे से पहुचा ना जील की सबसे अनोखी और सबसे बरी बात है कि यह पूरे भोपाल सिटी सहर के निवासियों को इस यह पीने का जल होता है उनके लिए यह में सोर्स है यह से अराउंड 40% अफ दे रेसिडेंस विट नेरली 30 मिलियन इंपेरियल गैलन ऑफ वाटर पर देव माइक और इसका एक डैम भी है जैसा इसने बताया यह डैम है इस पानी को चेंज भी किया जाता है यह फिस साफ किया जाता है कुछ ऐसा करके तो इसका कुछ ऐसा भी प किया जाता है और लोगों के सोर्स ओफ इंकम भी है यहां से इसका तो यह रुकी हुई जील है यह नदी वाला फाल नियोई वीकिस पानी सा पर रुगा हुए है नहीं गायं है जाते तो फिर खराब बदबू नहीं आता है रुका हुआ पानी है तो तो ताइम टू टाइम चेंज होता रहता है ना चेंज नहीं होता है इस जैकेट का फाइदा क्या होता है फाइदा का है फिनकेस लहर तेज हुई पानी में घरने लगे हम लोग तो यह मार 2022 हम डूबेंगे नहीं फिर यह लोग हम लोग को बचा लेंगे मतर दीखेंगे तो बचा लेंगे यह बचा लेंगे कैसे बचाएंगे और ऐसे पर रूचैने नो मृब只 लेंस फिर कुछ है उसके बारे में ऐसे ही है तो वह चोटा सा एरिया वैसे क्यों रह गया वह जूइल में क्यों नहीं आया नहीं पता अलग से बनाया गया तो इतनी बारिश होती है तो भी वह डूपती नहीं है पानी के बीच से शहर को देखना एक अलग ही नहीं होता है जो कि बहुत सुंदर लग रहा था और बहुत ठंडी हवा आ रही थी इस बीच हमने डिसाइड किया कि हम इस चोटे से टापू पे नहीं उतरेंगे इस पे दरगा है तो हमारा कुछ वैसा प्लान नहीं था तो हमने इग्नोर किया और उसकी टाइमिंग हमने बताया कि हमें पानी में ही घुमा दो तो हमारा कुछ ऐसा प्लान था और आप शहर देख सकते हो जी तो आसम होती है शाम की बोट कलब के बगल में ही गाइज उतरने के बाद ये म्यूजियम जैसा वहीं पर बना हुआ था सजा हुआ था और ये चोटा सा रेल जो ट्रेन है ये काफे अट्रैक्टिव लग रहा था यहां पर और मुझे सबसे अच्छा अनुखा ये गिटार पुराने टाइम का फिर ये गारियों का नाट वोल्ट जो होता है वो भी है सेडी भी है और जो इंस्ट्रुमेंट होता है वो सब है हां उपर सीडी प्लेयर है कैसेट्स इसका स्टैंड और ये कीवोर्ड है ये थोड़ा यूनिक है हां माइक ओड यार मिस कहां कहां से क्रियटिव माइन आता है लोगों के पास एक और एजी दी आई वाई ये थिए असमाइब भीज हलोगों ये थाई करो आज मैं है कैम्मों इसको विए इसको कैप्चिर रहे हैं मैं प्रणी को निस देख से अ मुझा आडिया नहीं है जागा अगर सहर की बार की जाए तो यह सहर बहुत बहुत अच्छा लग रहा था इसकी सुपूर्थी अलग ही थी यहां पर सबसे चीज़ लगी की पब्लिक ट्वाइलेट भी था जो की काफी हाईजनिक था इसके बगल में पार्किंग भी था तो मिन्स पार्किंग वाश्रूम को लेके तो कोई दिक्कत ही नहीं है और रही बात गोटिंग प्लब की तो यू कन गो इन दे इवनिंग और वाटर इस वेरी फ्रेस एंड क्लीन अच्छली तो उसकी कोई दिक्कत नहीं होगी इसके बारे में अगर कुछ पताना चाहूं तो डेटिंग बैक टू दा इलेवन सेंचुरी यह लिए एक राजा बोजने बनवाया था जो कि मैंने पहले बनाया था बताया था और उपर जलत रंग है जो कि दूसरे पार्ट में मैं आपको दिखाऊंगी इसके बगल में कमला गार्डेन भी है विच इस अनादर टूरिस्ट मैग में और इसके टाइमिंग होती है सिक्सेम से सेवन पी एम और विए टोल्ड यू कि यह पार्किंग के बिलकुल दिकत नह आएगा जो कि 5 हमने यहां खुब सारी मस्ती की है अगले पार्ट में मैं आपको दिखाऊंगी जलत रंग के बारे में जो इसी के पास है सो सब्सक्राइब करतो मेरे चैनल को बाबाई